हे गाइस, मैं सुमित को फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका hotel management helper YouTube channel पे। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि हमारे कॉलेज कब से ओपन होने वाले हैं, IHM कब से खुलेंगे, जितने भी होटल मैनेजमेंट के कॉलेजेस हैं एनसीएचएमसीटी से एफिलिएटेड वो सब कब से ओपन होने वाली हैं, और साथ ही हमारी Physical Reporting कैसे होगी, कब होगी, इन सभी चीजों के बारे में पूरी डिटेल से हम लोग जानने वाले हैं। और साथ ही साथ जो भी फर्स्ट सेमेस्टर से लेकर के फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं उन लोगों को कब अपने कॉलेज में जाना है क्लासरूम टीचिंग के लिए, इन सभी चीजों के बारे में हम लोग इस वीडियो में जानने वाले हैं। बहुत बहुत सारे स्टूडेंट का बहुत दिनों से ये क्वेश्चन आ रहा था, कई बार जो है एनसीएचएम की तरफ से टेंटेटिव डेट्स भी आए हैं, लेकिन वो डेट बार बार फेल होता रहा है ड्यू टू कोविड नाइनटीन। अभी फिर से एक डेट निकाला गया है आप सभी की रिपोर्टिंग के लिए और आप सभी के ऑनलाइन क्लास, आप सभी के क्लासरूम टीचिंग के लिए, जो आपको आपके कॉलेज में जाकर के करना है उसके लिए। मेरे पास बहुत सारे मैसेज आ रहे हैं इन सभी चीजों के लिए कि क्लासेस कब से ओपन होने वाले हैं फिजिकली, तो इन सभी के बारे में पूरी डिटेल्स हम लोग आज जानने वाले हैं। और साथ ही साथ इस बार का जो डेट आया है इसमें थोड़ा सा चांसेस बन जाता है कि आपके कॉलेज अब खुल जाएंगे। ये सब कुछ पूरी डिटेल्स आगे हम लोग बात करेंगे कि क्यों चांस बन रहा है इस बार कॉलेज के खुलने का और बाकी सब चीजों के बारे में। फ्रेंड्स, अभी यहाँ पे मैं एक नोटिस आप लोगों को दिखा रहा हूँ। ये एक एकेडमिक कैलेंडर आया था कुछ दिनों पहले, छः तारीख को ही आया था एक्चुअली। तो उसके साथ ही एक ये नोटिस है और आगे मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ पूरा एकेडमिक कैलेंडर। वहाँ पे पूरी डिटेल से दिया गया है कि आपका एग्ज़ाम कब होने वाला है, आपके प्रैक्टिकल क्लासेस कब से होंगे, कितनी तारीख को आपको अपने कॉलेज में रिपोर्ट करना है, और साथ ही साथ IT industrial training के बारे में भी बताया गया है। तो अभी सबसे पहले हम लोग इसमें जान लेते हैं। सिंपल से तरीका है, यहाँ पे मैं धीरे धीरे करके स्क्रॉल करके आपको दिखा रहा हूँ, आप इसको देख सकते हो। मुझे पता नहीं ये ऑफिशियली वेबसाइट पे है या नहीं, ये एक्चुअली सभी कॉलेज के प्रिंसिपल के मेल पे सेंड किया गया था। सभी कॉलेज के जितने भी IHM है, जितने भी nchmct से एफिलिएटेड इंस्टीट्यूट है होटल मैनेजमेंट के लिए, उन सभी के पास इस न्यूज़ को, इस लेटर को सेंड किया गया था। इसी के साथ साथ एक एकेडमिक कैलेंडर भी है जो आगे मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। तो स्क्रॉल करके मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ, ये जो नोटिस है ये हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में दिया गया है। तो जो भी स्टूडेंट है जिनको हिंदी में समझना है, जिनको इंग्लिश में समझना है, वो आप दोनों ही इसको देख सकते हो पॉज कर करके। सेमेस्टर फर्स्ट और सेमेस्टर फिफ्थ के स्टूडेंट को एक दिसंबर तक बुलाया गया है ज्वाइन करने के लिए कॉलेज में। तीन दिन का ट्रांजिट ब्रेक दिया गया है। और साथ ही साथ यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट जो भी पॉइंट है वो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, बाकी आप इसको पढ़ करके समझ सकते हो। और यहाँ पे मैं आप लोगों को बता दूँ कि जो आप लोगों का IT है, industrial training जो भी स्टूडेंट का होने वाला था फोर्थ सेमेस्टर में, जो सभी स्टूडेंट है थर्ड फोर्थ में, तो आप लोगों के लिए जो आपका IT का टाइम है उसको भी थोड़ा सा कम कर दिया गया है यहाँ पे। और विंटर वैकेशन जो हुआ करता था वो अब नहीं होगा। ये सब तो ठीक है, लेकिन जब यहाँ आप पॉइंट नंबर टेन देख लेते हो इसी नोटिस में, तो यहाँ पे क्लियर तरीके से बताया गया है कि जो भी कॉलेज खुलने का है और जो भी industrial training के लिए बात है वो सब आप आपके स्टेट गवर्नमेंट के ऊपर डिपेंड करता है, वहाँ की सिचुएशन को देखते हुए आप, आपका कॉलेज जिस भी स्टेट में है उस स्टेट के सिचुएशन को, कोविड के सिचुएशन को देखते हुए ही आगे का प्रोसेस किया जाएगा, नहीं तो इस डेट को भी वहाँ कैंसिल कर दिया जाएगा। इस डेट को लेकर के ज़्यादा उम्मीद इसलिए भी बताया जा रहा है क्योंकि अब की बार जो है वो डेट के साथ साथ एकेडमिक कैलेंडर भी पूरी तरह से दिया गया है। यहाँ स्क्रीन पे मैं आपको लोगों को दिखा देता हूँ, यहाँ आप देख सकते हो ये एकेडमिक कैलेंडर है बीएससी के लिए। जो भी nchmct से अफिलिएटेड इंस्टीट्यूट हैं उन सभी IHMs के लिए या प्राइवेट कॉलेज के लिए भी ये लागू होता है। तो यहाँ पे सभी सेमेस्टर के लिए दिया गया है, फर्स्ट ईयर है, सेकेंड ईयर, थर्ड ईयर, सभी semester, semester one two three four five six सभी सेमेस्टर के लिए यहाँ पे दिया गया है। इसको आप ध्यान से पॉज करके पढ़ के समझ जाओगे आराम से। थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड कि कुछ लोगों को ज़रूर लगेगा, तो आप अपने कॉलेज से एक बार ज़रूर इससे कॉन्टैक्ट करें, आपका जो कन्फ्यूज़न है वो क्लियर हो जाएगा। आई थिंक सभी स्टूडेंट के को बता दिया गया होगा। अगर आप ऑनलाइन क्लास अटेंड कर रहे होगे अपने कॉलेज में तो आप सभी के पास ये चीज़ आई थिंक पहुंच ही गया होगा, नहीं पहुंचा होगा तो आप यहाँ से देख लो, समझ लो। यहाँ पे जो बताया गया है जो टीचिंग ऑन कैंपस है, आप सेमेस्टर फर्स्ट वाले देख लो, सेमेस्टर फर्स्ट वाले स्टूडेंट, यहाँ टीचिंग ऑन कैंपस के लिए 1/12/2020 का जो डेट है वो यहाँ पे दिया गया है, मतलब फर्स्ट ऑफ दिसंबर 2020, 1 दिसंबर से आपकी जो क्लासेज है वो टीचिंग ऑन कैंपस, मतलब कैंपस में जाकर के आपकी जो क्लासेज है वो स्टार्ट हो जाने वाली हैं। इसी तरह से आप बाकी सारे सेमेस्टर का देख सकते हो, और साथ ही आपके मिड टर्म का एग्जाम कब होगा, आपका एंड टर्म का एग्जाम कब होगा, वो सभी डेट यहाँ पे दिया गया है। साथ ही आप इसको नीचे स्क्रॉल करके देख लोगे, सबसे नीचे जब आप देखते हो इस एकेडमिक कैलेंडर में तो यहाँ भी क्लियरली दिया गया है ऑन कैंपस टीचिंग या training is subject to be local conditions and government guidelines on COVID nineteen pandemic. This academic calendar is tentative and subject to change. मतलब कि ये जो भी यहाँ पे कैंपस टीचिंग है या ट्रेनिंग से रिलेटेड कुछ भी बताया गया है वो सब लोकल कंडीशन और गवर्नमेंट के गाइडलाइंस पे डिपेंड करता है। कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक का जो भी गाइडलाइंस आएगा उसको फॉलो करते हुए या बा-, बाद में इसको चेंज किया जा सकता है। बात रहा यहाँ पे Physical Reporting के लिए, तो Physical Reporting जब आप, अ, फर्स्ट डे अपने कॉलेज में जाओगे उस टाइम ही वहाँ पे दिया जाएगा। जैसे कि यहाँ पे 1 दिसंबर दिया गया है, अगर 1 दिसंबर ये डेट, अ, फिक्स हो जाता है तो इस डेट पे ही आपकी Physical Reporting हो सकती है। यह एकेडमिक कैलेंडर और इसके साथ ही ये जो नोटिस अभी मैंने यहाँ पे बताया है हिंदी और इंग्लिश में, इन दोनों का ही फोटो मैं अपने Instagram पे अपलोड कर देता हूँ, तो आप वहाँ से जा करके इसको डाउनलोड करके या ऐसे भी आप वहाँ से देख सकते हो। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, मैक्सिमम शेयर करें स्टूडेंट्स के पास। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो होटल मैनेजमेंट से रिलेटेड हर एक लेटेस्ट अपडेट लेने के लिए हमारे चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।